हिलो फ्रेंड आरार्बी एंटी पीसी एक्जाम का ओफिसियली आंकरा आच चुका है कि अभी तक आरार्बी एंटी पीसी एक्जाम में कुल कितने चात्र उपस्थित हुए हैं ये आंकरा RRB की सभी बोटों द्वारा मिला कर दिया गया है कि अभी तक कुल कितने चातर एकजाम में उपस्थित हुए हैं तो आज के इस वीडियो में इसी पर चर्चा करने बाले हैं कि उपस्थिती के कारण कटो पर क्या परवाव परने बाले हैं और इससे रेलवे को क्य फैदा हुआ है सारी बाते जानेंगे इस वीडियो में तो चलिए आज के बिज़े स्टाट करतें नौकरी के लिए सिर्फ आवेदन की होर परिक्षा देने में नहीं रूची ये आंकरा अजमेर बोट द्वारा दिया गया है कि रेलवे में लीपिक वर्ग भरती के लिए प रिकॉर्ड सवा करोर अभ्यार्थियों ने इस बार आवेदन फॉर्म भरे लेकिन इन में से साथ लाग से अधिक अभ्यार्थी परिक्षा देने नहीं आये पूरे देश में ही परिक्षा में अभ्यार्थियों की अउस्तन उपस्थिती 45 से 50 परतिसत ही रही रिकॉर्ड अ इसके लिए इतनी अधिक संख्या में आबेदन आये और कोरोना ने रेलवे की एक बारगी मुश्किले बरहा दी। इसी बज़ा से प्रारंबिक लिखित परिक्षा अविजित करने में लगभग देर साल की देरी हो गई। आखिर रेलवे भरती बोर ने सभी अभ्यार्थियों की एक साथ परिक्षा लेने के बज़ाए चरनबत तरीके से परिक्षा का कारिक्रम तय किया। यह परिक्षा 28 दिसंबर 2020 से सुरू भी हो गई। परिक्षा मार्च के अंत तक चलेगी। अब तक लगभग एक करोर अभ्यार्थियों की परिक्षा हो चुकी है। इनमें 50 से 55 परतिसत अभ्यार्थी अनुपस्थित रहे हैं। पहले परिक्षा जून 2019 में होनी थी। रेलबे को 200 करोर रुपे की बचत परिक्षा में अभ्यार्थियों के अनुपस्थित रहने की बदोलत रेलबे को लगभग 2 अरब रुपे की बचत होगी। दरसल रेलबे भरती बोड के नियमों के तहट परिक्षा देने बाले अभ्यारतियों को उनका परिक्षा सुल्क वापस लोटाने का प्रापधान है रेलबे ने आवेदन के साथ समान वर्ग अभ्यारतियों ने 500 रुपे और आरक्षित वर्ग से 200 रुपे परिक्षा सुल्क लिया है लगबग 60 लाक अभ्यारतियों द्वरा परिक्षा नहीं देने से रेलबे को इन अभ्यारतियों को परिक्षा सुल्क नहीं लवटाना होगा जो लगबग 200 करोर रुपे हैं तो अभी तक एक करोर अभ्यारतियों की परिक्षा हो चुकी है जिनमें केबल 45 लाख ही अभ्यारती एक जाउम में उपस्थित हुए हैं तोटल अभेदन की संख्या 1.26 करोर है अगर इस अंक्रे को लेकर चले तो लगबग 55 से 57 लाख व्यारती ही एक जाउम में उपस्थित होंगे 55 से 57 लाख व्यारती ही एक जाउम में उपस्थित होंगे इससे NTPC कटॉप पर बहुती बड़ा परभाव परने बाला है कटॉप बिल्कूल ही कम जाने बाली है क्योंकि आप सबी देख सकते हैं कि टोटल 7 लाख पलस कंडिडेट को CVT2 के लिए क्वालिफाई किया जाना है और एक जाउम में 55 से 57 लाख ही कंडिडेट उपस्थित होंगे तो लगबग 8 कंडिडेट में एक कंडिडेट का सेलेक्शन CVT2 के लिए किया जाएगा तो उपस्थितिक कम रहने के कारण किसी बोट का कटव पचास भी जा सकता है पचास नमर पर भी CVT2 में सेलेक्शन हो सकता है अगर आपके 40 नमर भी आ रहे हैं अगर नॉर्मलाजेशन होकर 10 नमर 12 बर गए तो आपका सेलेक्शन भी हो सकता है तो 40 नमर भाले अभी बिल्कुल भी निराशन हो नॉर्मलाजेशन होने पर अगर इनके 10 से 15 नमर बर गए तो इनका भी सेलेक्शन CVT2 के लिए हो सकता है अगर आपने काटव का वीडियो नहीं देखा है तो डिस्किप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है वहां से जाकर आप उस काटव के वीडियो को जरूर देखे इस वीडियो में जौन वाइज काटव बताया गया है तो आप लोग का टॉप का वीडियो जरूर देख लेजिएगा तो आज का अब डियो समापत करते हैं अच्छा गए तो चैनल को सब्सक्राइब अब्डियो को लाइक और से जुर के तो चलिए आज का अब्डियो देखने के लिए अपका धन्यवाद